और इस पर ज्यादा जानकारी के साथ संवाददाता नेहा केशरवानी हमारे साथ जुड़ गई हैं। तो नेहा, बड़ी बैठक हुई और इस बैठक में विधानसभा चुनाव को लेकर चुनाव समिति गठित कर दी गई है, अध्यक्ष बनाया गया है दीपक बैज को।
बिल्कुल, देखिए छत्तीसगढ़ में congress ने अपनी चुनावी तैयारियां अब तेज कर दी हैं। जिस तरीके से ए आई सी सी ने जिन भी राज्यों में अभी विधानसभा चुनाव होने हैं वहां पर चुनाव समिति के गठन जो है वो करते जा रहे हैं और इसी क्रम में अब छत्तीसगढ़ में भी चुनाव समिति का गठन कर दिया गया है, जिसमें यहाँ के प्रदेश अध्यक्ष हैं दीपक बैज, उनको एक बड़ी जिम्मेदारी मिली है, वो चेयरमैन बनाए गए हैं। उसके बाद मुख्यमंत्री भूपेश बघेल समेत कैबिनेट के नौ मंत्री भी इस चुनाव समिति के सदस्य हैं और इसके साथ साथ जो है अब एक बड़ी जिम्मेदारी इन सभी मंत्रियों को, बाईस लोगों को यहाँ पर जो है जिम्मेदारी मिली है।
हम्म
इसके बाद से अब यहाँ पर छत्तीसगढ़ में चुनावी हलचलें भी देखने को मिलेगी, क्योंकि इस यही चुनाव समिति होती है जो टिकट वितरण पर जो है वो फैसला करती है। अलग अलग विधानसभा में किसको टिकट दी जानी है ये समिति ही जो है वो तय करती है।
हम्म
तो अब जो है आने वाले दिनों में इस चुनाव समिति की बैठक होगी।
हम्म
बैठक में आने वाले समय में जो भी विधानसभा के में जो जो भी टिकट के दावेदार होंगे, चाहे नए चेहरे होंगे चाहे पुराने चेहरों को ही मौका दिया जाएगा, उस पूरे पर जो है वो फैसला लिया जाएगा। आने वाले समय में अब जो है congress लगातार बैठकें भी यहाँ पर जारी कर देगी। हालांकि जो कैबिनेट छत्तीसगढ़ सरकार के जो मंत्री हैं उसमें इन चुनाव समिति में तीन मंत्रियों को शामिल नहीं किया गया है।
हम्म
मंत्री कवासी लखमा है, अमरजीत भगत हैं और मंत्री जो है उमेश पटेल है। इन तीन मंत्रियों को चुनाव समिति में शामिल नहीं किया गया है, जिसके तौर पर congress की तरफ से प्रभारी कुमारी शैलजा ने भी बयान दिया है, क्योंकि आने वाले दिनों में और भी कई समितियां चुनाव congress जो है वो बनाएगी।
हम्म
इन समितियों में ही जो है ये बाकी के मंत्रियों को भी जगह दी जाएगी।
हम्म
हालांकि अभी जो जगह बाकी मंत्रियों को दी गई है वो काफ़ी बड़ी होती है, क्योंकि जिस तरीके से congress यहाँ पर सत्तर प्लस सीटों में छत्तीसगढ़ में चल रही है और आने वाले दिनों में पचहत्तर प्लस का टारगेट congress ने रखा है।
जी ठीक है नेहा जी, बिल्कुल नेहा, बहुत धन्यवाद आपका ज्यादा जानकारी।